Hello everyone, welcome back to my channel KIDSLEARNINGFUN. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Nursery क्लास Syllabus। इस Syllabus के अंदर हम English, maths, Hindi and GK का Syllabus जो है वो डिस्कस करेंगे। सो, ये लेटेस्ट Syllabus है 2023 एंड 2024 के सेशन के लिए। सो, वीडियो को आपको लास्ट तक जरूर वॉच करना है ताकि आपको आइडिया हो सके कि Nursery क्लास में आपके बच्चे को इन सब्जेक्ट्स के अंदर क्या-क्या पढ़ाया जाएगा। सो, यहाँ पे हम सबसे पहले डिस्कस करने वाले हैं इंग्लिश का Syllabus, यानी कि बच्चों को इंग्लिश में क्या-क्या करवाया जाता है। जब बच्चा प्री Nursery से Nursery क्लास में जाता है तो उसकी राइटिंग जो है वो भी स्टार्ट हो जाती है वर्बल के साथ-साथ। तो यहाँ पे बच्चों को इंग्लिश में सबसे पहले प्री राइटिंग स्ट्रोक सिखाए जाते हैं। तो यहाँ पे स्ट्रोक्स होते हैं हमारे standing line, sleeping line, slanting line, जिसमें लेफ्ट स्लांटिंग लाइन और राइट स्लांटिंग लाइन होती है। Then यहाँ पे आता है कर्व। कर्व में बच्चों को लेफ्ट और राइट सिखाया जाता है और अप एंड डाउन कर्व सिखाया जाता है। अगर इस टॉपिक के ऊपर डिटेल में आप वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं एक डिटेल में इसकी वीडियो बना सकूं। Then यहाँ पे बच्चों को कैपिटल लेटर्स सिखाए जाते हैं जिसमें ए से लेकर के जी तक बताया जाता है ओरल रिटर्न में, यानी कि ओरल में भी करवाया जाता है और बच्चों को राइटिंग में भी करवाया जाता है, यानी कि रिटर्न में करवाया जाता है। Then यहाँ पे उनकी आइडेंटिफिकेशन करवाई जाती है, ट्रेसिंग करवाई जाती है, यानी कि बच्चों को डॉट डॉट करके दिया जाता है, जैसे ए बी सी, और उसके ऊपर बच्चों को राइटिंग के लिए प्रैक्टिस कराई जाती है जिसे हम ट्रेसिंग कहते हैं। Then यहाँ पे है object related to each other, यानी कि ऑब्जेक्ट से रिलेट करके बच्चों को बताया जाता है। Then आता है लेटर मैचिंग एक्टिविटी, यानी कि जैसे यहाँ पे ए बी सी डी लिखा है, then यहाँ पे भी ए बी सी डी लिखा है, लेकिन ऊपर नीचे करके लिखा है, एंड then उसको आपस में मैच करना होता है। तो नेक्स्ट आता है यहाँ पे sentence structure like myself. Myself में बच्चों को बताया जाता है जिसमें शॉर्ट सेंटेंसेस दिए जाते हैं ओनली फॉर ऑरल पर्पज, यानी कि ओरल उनको बताए जाते हैं because बच्चा छोटा होता है तो वो अभी रिटर्न नहीं कर सकता है, जिसमें I am a boy और girl, my name is Ayush, I am 3 years old, I living Hyderabad, I like playing etcetera. इस तरीके से 5 सेंटेंस जो है वो बच्चों को ओरल सिखाए जाते हैं। सो नेक्स्ट सब्जेक्ट है हमारा मैथ्स का, जिसमें प्री मैथ कंसेप्ट बच्चों को बताया जाता है, जो बच्चों को पिक्चर्स के थ्रू और ऑब्जेक्ट्स के थ्रू बताए जाएंगे। जैसे बिग एंड स्मॉल का कंसेप्ट बताया जाएगा, टॉल शॉर्ट का कंसेप्ट बताया जाता है, हैवी एंड लाइट का कंसेप्ट बताया जाता है, फुल एम्प्टी यानी कि भरा हुआ और खाली के बारे में भी बताया जाता है, मोर लेस फार नियर। तो ये छोटे-छोटे कंसेप्ट हैं जो बच्चों को बेसिकली स्टार्टिंग में समझाए जाते हैं।
इसके बाद आता है नंबर्स में, जिसमें वन से लेकर के ट्वेंटी तक बच्चों को नंबर्स बताए जाते हैं, जिसमें ट्रेसिंग आता है, नंबर्स का आइडेंटिफिकेशन आता है, match with the same number, यानी कि सेम वही है, लेफ्ट साइड में नंबर्स लिखे हैं, राइट साइड में नंबर्स लिखे हैं, जो नेक्स्ट लाइन में नंबर लिखे हैं वो ऊपर नीचे लिखे हैं, बच्चों को नंबर आइडेंटिफिकेशन करके उनको मैच करना है। फिर यहाँ पे आता है सीक्वेंसिंग फ्रॉम वन टू ट्वेंटी, यहाँ पे सीक्वेंस बताए जाते हैं बच्चों को वन से लेकर के ट्वेंटी तक। Count the object and circle the number, यानी कि ऑब्जेक्ट्स को काउंट करना है और जो आगे नंबर्स लिखे हैं उससे करेक्ट मैच करके उसको मैचिंग करना है। अगर आप इन सब्जेक्ट्स के ऊपर डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो मेरे कम्युनिटी बॉक्स में जाकर के जो मैंने लेटेस्ट वीडियो पोस्ट की है उसके नीचे जाकर के आप मुझे टाइप करके बता सकते हैं कि मैम आप इसका फुल वीडियो जो है वो डालिए चैनल के ऊपर। देन यहाँ पे आते हैं हमारे कलर्स। कलर्स में बच्चों को pink, blue, brown, black, red, green, sky blue, yellow, purple, orange. तो यहाँ पे हमने कुछ कलर्स लिखे हैं, इन कलर्स के बारे में बच्चों को वर्बली बताया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक आता है यहाँ पे शेप्स का, जिसमें बच्चों को सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर और रेक्टेंगल से रिलेटेड ऑब्जेक्ट्स को दिखा करके उनको शेप्स आइडेंटिफिकेशन सिखाया जाता है। देन यहाँ पे उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी उनसे पूछे जाते हैं, जैसे what is the shape of coin. Coin यानी कि सिक्का, सिक्के की शेप क्या होती है, कॉइन की शेप क्या होती है। What is the shape of eraser, eraser की शेप क्या है। What is the shape of pizza piece और समोसा, वो ट्रायंगल शेप में होता है। तो बच्चों को इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उनकी जो शेप्स है उसकी आइडेंटिफिकेशन उनको क्लियर की जाती है। देन यहाँ पे हम बात कर लेते हैं हिंदी सब्जेक्ट से रिलेटेड। तो हिंदी में बच्चों को लेखन स्ट्रोक अभ्यास करवाया जाता है, यानी कि सेम वही standing line, sleeping line, slanting line वही बताई जाती हैं। तो यहाँ पे ये स्टैंडिंग लाइन जिसे हम हिंदी में खड़ी रेखा बोलते हैं, ये स्लीपिंग लाइन है जिसे हम पड़ी रेखा बोलते हैं, ये हमारा राइट कर्व है, ये लेफ्ट कर्व है। ये जैसे अ से अनार बनाएगा बच्चा उससे रिलेटेड, घर से घर बनाएगा उससे रिलेटेड यहाँ पे बच्चों को स्ट्रोक सिखाए जाते हैं। देन यहाँ पे स्वर उनको बताया जाएगा जिसमें अ से अह तक पढ़ना और लिखना, यानी कि यहाँ पे रीडिंग भी रहेगी और बच्चों की राइटिंग भी रहेगी। देन यहाँ पे वर्कशीट्स उनको करवाई जाती है जिसमें ट्रेसिंग रहता है, सही अक्षर के साथ मिलान करो, यानी ए आ ई ई लिखा है बच्चों के लिए और सेम यहाँ पे भी लिखा है, फिर उनको आपस में मैच करना है। चित्र पहचान कर मिलान करो, जैसे अ से अनार तो अनार की पिक्चर ड्रॉ होगी और अ लिखा होगा, आ से आम, आ लिखा होगा और आम की पिक्चर ड्रॉ होगी। तो जो सही अक्षर है उसको सही चित्र के साथ मिलान करना होगा, यानी कि मैच करना होगा। चित्र देखकर पहला अक्षर लिखो। अब बच्चों को जब ये आइडेंटिफिकेशन क्लियर हो जाती है देन उनको चित्र दी जाएगा, जैसे इमली का चित्र दिया है और उसके आगे उसको पहला अक्षर लिखना होगा, यानी कि छोटी ई।
अब यहाँ पे बच्चों को ओरल जो है वो सिर्फ मौखिक पढ़ाया जाता है, यानी कि वर्बल पढ़ाया जाता है, ओरल पढ़ाया जाता है, यहाँ पे रिटर्न नहीं होता है। तो व्यंजन में हमारे मौखिक तरीके से पढ़ाया जाएगा, जैसे क से कबूतर, ख से खरगोश, ग से गमला, यानी कि ये सिर्फ ओरल ही करवाया जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा यहाँ पे जीके का, यानी कि जनरल अवेयरनेस, जिसके अंदर बच्चों को माई सेल्फ के बारे में बताया जाता है, माई बॉडी पार्ट्स के बारे में बताया जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा my family, then my home and my school. इसमें भी बच्चों को फाइव फाइव सेंटेंसेस ओरल बताए जाते हैं। देन यहाँ पे आ जाता है ट्रांसपोर्ट का पार्ट, यानी कि यातायात के साधन। सो ट्रांसपोर्ट में यहाँ पे पहला आता है रोड ट्रांसपोर्ट, यानी कि जो रोड के ऊपर चलते हैं वो ट्रांसपोर्ट, जिसमें आते हैं हमारी बस, स्कूटर, बाइसिकल, बाइक। और एयर ट्रांसपोर्ट में आते हैं हमारे यहाँ पे helicopter and aeroplane. Water transport के अंदर हमारी बोट एंड शिप आती हैं। तो यहाँ पे ये बच्चों को चीजें बताई जाती हैं। देन आ जाते हैं हमारे फ्रूट्स, यानी कि फल। सो फ्रूट्स के अंदर बच्चों को फाइव फाइव चीजें बतानी है, तो जैसे orange, banana, mango, grapes, apple, ये सारी चीजें उनको हिंदी और इंग्लिश दोनों में बताई जाती है। देन यहाँ पे बात आ जाती है हमारी वेजिटेबल्स की। सो वेजिटेबल्स के अंदर बच्चों को tomato, potato, ginger, onion, peas पांच बताने हैं। यहाँ पे सीजन्स बच्चों को ओरल बताए जाते हैं, जैसे summer, winter and rainy. Then यहाँ पे बात आती है एनिमल्स की। So two types of animals उनको बताए जाते हैं। पहला है वाइल्ड एनिमल्स, जो जंगली एनिमल्स होते हैं, जंगली जानवर होते हैं, और डोमेस्टिक एनिमल्स के बारे में। डोमेस्टिक एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जिनको घर में पाला जाता है। तो इस तरीके से बच्चों को जनरल अवेयरनेस के बारे में बताया जाता है। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है Nursery Syllabus 2023, जिसमें हमने English, math, Hindi and GK के बारे में डिस्कस किया है। अगर आपको वीडियो आज की पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल KIDSLEARNINGFUN को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.